नमस्कार, Aaryaa News देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साथ ऋषभ चौहान। देश के अंदर जल्द ही लोकसभा चुनाव दस्तक देने वाले हैं और इसी को ध्यान में रखते हुए सभी राजनीतिक दल जो हैं वो अपनी जोर आजमाइश तेज कर चुके हैं और अब इस बात पर मंथन किया जा रहा है, इस बात पर विचार किया जा रहा है कि किस लोकसभा सीट से किस उम्मीदवार को उतारा जाए, यानी किसके दावेदारी किस लोकसभा सीट से ज्यादा मजबूत रहने वाली है। वहीं बीजेपी ने इन सबको ध्यान में रखते हुए अपने एक सौ पचानवे उम्मीदवारों की लिस्ट भी जारी कर दी है। तो वहीं उत्तर प्रदेश की एक बड़ी पार्टी समाजवादी पार्टी जो है वो भी अपनी तीन सूची जो है जारी कर चुकी है। लेकिन वहीं BSP एक ऐसी पार्टी है जिसने अभी तक अपने पत्ते नहीं खोले हैं, यानी mayawati जो है वो अभी तक सीटों पर अपने उम्मीदवार जो हैं वो नहीं उतार पाई हैं, यानी उन्होंने अपने उम्मीदवारों के नाम की घोषणा नहीं की है। लेकिन BSP लोकसभा चुनाव हो या फिर विधानसभा चुनाव हो, एक ऐसी बड़ी पार्टी है जो कई राजनीतिक पार्टियों का खेल बिगाड़ सकती है, चाहे वो इंडिया गठबंधन हो या फिर वो बीजेपी हो। कुल मिलाकर BSP जो है लोकसभा चुनाव के अंदर एक बड़ी भूमिका निभा सकती है। दरअसल मैं आपको बता देता हूं कि कहीं ना कहीं कयास ये लगाए जा रहे थे और अभी तक खबरें निकलकर ये आ रही थी कि BSP को यानी mayawati को इंडिया गठबंधन में शामिल करने की जो है वो कोशिश की जा रही है। लगातार उनसे बात करने की कोशिश की जा रही है कि आप इंडिया गठबंधन में शामिल होइए और हमारे साथ मिलकर एनडीए को यानी बीएस बीजेपी को जो है एक कड़ी टक्कर दीजिए। क्योंकि कहीं ना कहीं देखो, जहां समाजवादी पार्टी की मैं बात करूं या फिर कांग्रेस की मैं बात करूं, कहीं ना कहीं मैं BSP की भी बात करूं, तो ये एक ऐसी राजनीतिक पार्टियां हो गई हैं जो इस वक्त अपना अस्तित्व बचाने की कगार पे हैं। यानी जिस तरीके से इनको पिछले चुनावों में हार मिली है और जिस तरीके से इस बार के भी आंकड़े निकलकर आने की संभावना है, तो यही अंदाजा लगाया जा रहा है कि सिर्फ अपने अस्तित्व को बचाने के लिए इंडिया गठबंधन के अंदर जो है वो BSP को शामिल करने की कोशिश की जा रही है। क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं BSP जो है वो भी कुछ ज़्यादा खास नहीं कर पाई है पिछले कुछ सालों में, ना ही समाजवादी पार्टी कुछ ज़्यादा खास कर पाई है और कांग्रेस की स्थिति तो सबके सामने ही है कि किस तरह से कहीं ना कहीं कांग्रेस जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा पिछड़ती हुई नजर आई है। लेकिन BSP को इंडिया गठबंधन में इसलिए शामिल करने पर पूरा ध्यान दिया जा रहा था क्योंकि उत्तर प्रदेश के अंदर तकरीबन 15 करोड़ जो हैं वो वोटर आते हैं। वहीं तीन करोड़ के लगभग वोटर जो है ना वो सिर्फ दलित वोट आते हैं और BSP जो है वो दलितों की एक ऐसी पार्टी है जो सिर्फ दलितों की बात करती है और mayawati जो है दलितों का बड़ा चेहरा बनकर हमेशा राजनीति करती हुई आई हैं और दलितों के नाम पर उन्होंने अक्सर वोट लिया है। वहीं मैं साल 2019 की अगर मैं बात करूं तो BSP और जब समाजवादी पार्टी ने साथ मिलकर चुनाव लड़ा था तो उस वक्त जो है BSP को काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ था। एक करोड़ अट्ठारह लाख के समथिंग जो है BSP को वोट पड़ा था और पश्चिमी UP की कई ऐसी सीटें हैं जहां पर BSP को काफी ज्यादा वोटों की बढ़त मिली थी, यानी उन्होंने उन सीटों को भी निकाला था। अब BSP ने आ, समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर जिन सीटों पर जीत हासिल की थी तो वो सीटें मैं आपको एक बार बता देता हूं। वो सीटें हैं सहारनपुर, बिजनौर, नगीना, अमरोहा, अंबेडकर, श्रावस्ती, लालगंज, घोसी और गाजीपुर। ये वो सीटें हैं, यानी ये वो दस सीटें हैं जहां पर BSP का कब्जा माना जाता है और BSP ने जो है पिछले चुनाव में जीत भी हासिल करी थी। वहीं पिछले चुनाव में ये देखा गया था कि जिस तरह से समाजवादी पार्टी का वोट जो है वो BSP के पाले में गया था, लेकिन BSP का वोट जो है वो समाजवादी पार्टी के पाले में नहीं आया था। अब इसलिए नहीं आया था, यहाँ पर यह चीज़ इसलिए सामने आई है क्योंकि जिस वक्त BSP को वोट मिला था तो उन्नीस दशमलव छब्बीस फीसदी जो है ना वो BSP को वोट मिला था। वहीं जो है समाजवादी पार्टी को सिर्फ पांच सीटों पर संतोष करना पड़ा था और सत्रह दशमलव छियानवे फीसदी वोट जो है ना वो समाजवादी पार्टी को मिला था। लेकिन यहां पर इस बार देखने वाली बात यह होगी कि BSP जो है खुद अकेले दम पर कितना वोट ले जा सकती है, क्योंकि mayawati ने इस बात की सीधे सीधे पुष्टि कर दी है। mayawati ने सीधे सीधे इस बात का ऐलान कर दिया है कि वो अकेले चुनाव लड़ने वाली है। वहीं खबर बीच में यह भी आई थी कि जब BSP जो है आ, उसने अपने पार्टी कैडर से बात की, यानी उस हाशिए से बात की जो ज़मीनी स्तर पर जाकर इस बात का पता लगाता है कि उसकी पार्टी की रिपोर्ट क्या है, यानी आज भी उसके जो वोटर हैं उसकी आ, उसके बारे में, यानी mayawati के बारे में क्या कहते हैं, mayawati के बारे में क्या रुचि रखते हैं। तो पार्टी कैडर के हिसाब से खबर यह आई कि mayawati को जो है वो कहीं ना कहीं इंडिया गठबंधन में शामिल होना चाहिए, तभी वो अपना अस्तित्व बचा सकती हैं। क्योंकि जब अभी विधानसभा चुनाव हुए थे उत्तर प्रदेश के अंदर साल 2022 में, BSP की जो है काफ़ी ज़्यादा हालत ख़राब हो गई थी और सिर्फ रसड़ा नाम की एक सीट है, विधानसभा सीट, BSP जो है सिर्फ उत्तर प्रदेश से वही जीत पाई थी। तो इसीलिए पार्टी कैडर की तरफ से भी कहीं ना कहीं ये खबर निकलकर सामने आई, आ, कहीं ना कहीं mayawati को ये चीज़ें बताई गई कि आप जो है इंडिया गठबंधन के साथ जाकर लड़िए, तब आपको जो है ज़्यादा फायदा हो सकता है। लेकिन mayawati ने सीधे सीधे इनकार कर दिया क्योंकि वो अखिलेश यादव के साथ जो है वो नहीं जाना चाहती। और कहीं ना कहीं कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि अखिलेश यादव भी जो है वो इस बार mayawati के साथ जो है वो नहीं आना चाहते हैं। वो इसलिए क्योंकि पिछली बार उन्होंने स्थिति देखी थी, अखिलेश यादव जो है वो सीधा सीधा इस चीज़ को समझ चुके हैं कि समाजवादी पार्टी का वोट जो है वो बसपा में तो ट्रांसफर हो सकता है, लेकिन बहुत कम चांसेस हैं जो बसपा का वोट समाजवादी पार्टी में ट्रांसफर हो। और इसीलिए कहीं ना कहीं पिछले चुनाव में साल 2019 की अगर मैं बात करूं तो समाजवादी पार्टी का जो वोट बैंक है वो कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा गिर गया था। और अब इसी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस की तो कहीं ना कहीं चाहत यही थी कि इंडिया गठबंधन में mayawati को भी शामिल किया जाए, क्योंकि mayawati एक बड़ी दलित नेता हैं, प्लस वो उत्तर प्रदेश की कई बार मुख्यमंत्री भी रह चुकी हैं, प्लस वो जो है दलितों पर उनकी अच्छी पकड़ है और कहीं ना कहीं mayawati जो है राजनीति के अंदर एक बड़ी अहम भूमिका निभाती हैं। लेकिन यहाँ पर mayawati के दिमाग में क्या चल रहा है, कुछ लोग अंदाज़ा ये लगा रहे हैं, कुछ राजनीतिक विशेषज्ञों का ये भी कहना है कि कहीं ऐसा ना हो आखिरी समय में जो है mayawati बीजेपी के साथ चली जाएं। लेकिन ये तो अब देखने वाली बात होगी कि mayawati अभी भी किसी के साथ जाती हैं या फिर जिस तरह का उन्होंने ऐलान किया है कि वो अकेले अपने दम पर चुनाव लड़ेंगी, अकेले चुनाव लड़ती हैं या फिर इंडिया गठबंधन में शामिल होती हैं या फिर बीजेपी के साथ इस बार वो हाथ मिला सकती हैं। लेकिन यहाँ पर मैं आपको जानकारी के लिए एक बार फिर से बता देता हूँ कि bsp को भले ही जितना भी नुकसान हुआ हो, लेकिन mayawati जो हैं वो पार्टी कैडर से हट के भी इस बात की पुष्टि कर चुके हैं, यानी पार्टी कैडर की बात को ध्यान ना देते हुए उनका दिमाग जो चल रहा है वो यही चल रहा है कि वो सिर्फ इस बार अकेले चुनाव लड़ना चाहती हैं। लेकिन mayawati अगर अकेले चुनाव लड़ती हैं तो उन्हें कितना वोट मिलेगा, वो दूसरी पार्टियों पर कितना असर डालेंगी, इस पर आपकी क्या राय है एक बार हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए Aaryaa News को भी फॉलो कर लेना। मिलता हूं आपसे फिर किसी और खबर के साथ। जय हिंद।